भगवान की स्वर दीजिएगा।
जय।
आइए गोस्वामी जी महाराज जहां से आरंभ रामचरितमानस को करने जा रहे हैं उस स्थान पे हम पहुंच जाए। देखिए, उस स्थान पे पहुंच जाए इसका अर्थ ऐसा नहीं है कि गोस्वामी जी महाराज ने जहां रामायण लिखा वहां हम जाए, आवश्यकता नहीं है, जरूरी नहीं है कि वो स्थान हमारे लिए सुलभ हो। जैसे अगर काशी क्षेत्र में बैठकर, उन्होंने इस कथा को पूर्णता दी हो तो क्या हमारे लिए इतना सुलभ है सब घरदार छोड़ के, मोह माया त्यज के हम जाके बैठ जाए काशी में? ये तो संभव नहीं है। हाँ, राम कथा क्या कहती है? जो जग जंगम तीर्थ राजू। ये कथा जहां जहां होती है ना, उस उस स्थान को तीर्थ बना देती है। ये कथा जहां जहां हो वो स्थान, वो भूमि, उस भूमि की भूमिका ऐसी हो जाती है कि वह भूमि तीर्थ बन जाती है। देवी भागवत में एक बड़ा ही सुंदर प्रसंग आया है। देवी भागवत में ऐसा कहते हैं, जब प्रहलाद जी च्यवन महर्षि से मिले तो च्यवन महर्षि को पूछा गया कि महाराज कृपया कर बताइए भारत देश में तीर्थ कहाँ है? तो महामनीषी च्यवन ऋषि ने कहा कि भारत देश पे तीर्थ नहीं है। क्या कह रहे हो महाराज, भारत देश पे तीर्थ नहीं है? तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, भारत देश पे तीर्थ नहीं है, भारत स्वयं एक तीर्थ है, भारत ही तो तीर्थ है। इसलिए यह भारत भूमि ऐसी भूमि है जहां जहां राम कथा गाई गई, जहां जहां कृष्ण कथा गाई गई, वह भूमि तीर्थ बन गई।